बिग बॉस सीजन 15 के खर में अब तेज़श्वी प्रकास ने कर लिया है एक बड़ा फैसला आखरकार तेज़श्वी ने क्या कुछ बड़े सीजन्स लिये हैं अपने बिग बॉस सीजन 15 के गेम को लेकर क्या कुछ है पूरी अपडेट क्या है पूरी खबर हम बताएंगे आपको इस वीडियो में नमस्कार में इस्ट्रस्ट ही आप सुब का स्वागत करती हूँ हमारे यूटिब चानल पर विल आपको बता दो बिग बॉस सीजन 15 के घर में शुरवात से ही ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि करन कुद्रा और तीजश्वी प्रकास को अपना सोलो गेम शुरू कर देना चाहिए लेकिन शुरवात से हम देख रहे थे कि कही न कहीं काफी जगड़ों के बाद भी दोनों लास्तली एक साथ हो जाते थे लेकिन पिछले दो दिनों से जो जगड़ा छड़ गया है दोनों के बीच अब दोनों एक होने का नाम नहीं दे रहे है क्योंकि कहीं न कहीं आप दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ खेल ले लगे हैं तो अविस है कि आप बात तो बन नहीं रही है कोई एक अगर खेलता कोई एक अगर साथ देता तो कहीं न कहीं बात बन जाती लेकिन आप दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ खेल रहे हैं तो दोनों की ही एक दूसरे के साथ बाची तो बढ़ी बंद हो ही चुकी है वहीं पर तेज़श्वी प्रकास ने अब ये बड़ा फैसला भी ले लिया है जहां तेज़श्वी प्रकास ने कहा दिया है कि अब ये जो expectation नाम की चीज़े है ना वह मुझे खदम करनी होगी और ये जो emotions वाली चीज़ है अब season 15 के घर में मुझे नहीं देखना है अब मुझे game खेलना है और सिर्फ अपने लिए खेलना है तो यहां कहीं ना कहीं तेज़श्वी प्रकास का सीधा सीधा यही कहना है कि अब उन्हें किसी भी relationship से कोई मतलब नहीं है अब तेज़श्वी प्रकास बिग बॉस season 15 के घर में सिर्फ और सिर्फ अपने लिए खेलेंगी अब देखना दिल्चस्प होगा कि आखरकार बिग बॉस season 15 के घर में तेज़श्वी प्रकास ने यह जो बड़ा फैसला लिया है वो कितने दिन तक इस पर चलती रहेंगी या फिर खत्म हो जाएगा उनका यह फैसला आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए साथी साथ entertainment और विग बॉस से जड़ी सबी जानकारियों के लिए जड़े रहे हमार शान के साथ धन्यवाद